Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये वीडियो anatomy physiology से रिलेटेड दसवां वीडियो है। यूथ कॉम्पिटिशन्स के सारे जो क्वेश्चंस हैं आए हुए, मैं उसका प्रैक्टिस करा रही हूँ। ये muscle से रिलेटेड है, जो इसमें बीस क्वेश्चंस हैं। सभी क्वेश्चंस हाई लेवल के हैं, आप टेंशन नहीं लीजिए। किसी भी physical education कंपटीशन का एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेली बेसिस मेरे साथ बने रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है कि एक्टिक लैक्टिक एसिड देन है। तो दोस्तों, लैक्टिक एसिड किसका देन है? एरोबिक मेटाबॉलिज्म का कि प्रोटीन का, ऑक्सीडेशन का, अनएरोबिक मेटाबॉलिज्म का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा anaerobic metabolism, option number D. Anaerobic metabolism को हम अनाक्सी श्वसन और एरोबिक मेटाबॉलिज्म को हम ऑक्सी श्वसन कहते हैं। अनएरोबिक मेटाबॉलिज्म जो ऑक्सी श्वसन होता है, ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया भी इसको कहते हैं, जो कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है और ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में खाद्य पदार्थों का आंशिक विघटन होता है, जिसके फलस्वरूप सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड, एथिल अल्कोहल और लैक्टिक एसिड तथा कुछ मात्रा में ऊर्जा मुक्त होते हैं। यानी कुछ मात्रा में ऊर्जा यानी कि टू पायरुविक अम्ल टू एटीपी का निर्माण होता है। तो लैक्टिक एसिड आपका अनएरोबिक मेटाबॉलिज्म बनता है। वहीं जब आपका ऑक्सी शोषण होता है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में खाद्य पदार्थों का विघटन होता है एरोबिक मेटाबॉलिज्म में। इस प्रक्रिया में एरोबिक मेटाबॉलिज्म में ग्लूकोज का पूर्ण रूप से ऑक्सीकरण होता है, जिसके परिणाम स्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा काफ़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होता है। इसी कारण ग्लूकोज को कोशिकीय ईंधन भी कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, एरोबिक मेटाबॉलिज्म यानी ऑक्सी श्वसन जो कोशिका जो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है, उसमें जब ऑक्सीजन जो है ग्लूकोज से क्रिया करके ग्लूकोज यानी कि खाद्य पदार्थों का पूर्ण अपघटन करता है, तो उस प्रक्रिया के फलस्वरूप C O two plus H two O plus छत्तीस ए टी पी का निर्माण होता है। इस प्रकार अनएरोबिक मेटाबॉलिज्म में दो ए टी पी या टू पायरुविक अम्ल और एरोबिक मेटाबॉलिज्म में छत्तीस ए टी पी, कुल मिलाकर के अड़तीस ए टी पी का कोशिकीय श्वसन के द्वारा निर्माण एटीपी बनती है। यानी इस प्रकार कोशिकीय श्वसन यानी आंतरिक श्वसन में ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण पर कुल जो है टू प्लस छत्तीस यानी अड़तीस एटीपी ऊर्जा प्राप्त होती है। तो आप समझ गए होंगे, जो अनएरोबिक मेटाबॉलिज्म होता है वो जो हाई इंटेंसिटी वाले जो क्रियाएं होती हैं कम समय की, जैसे स्ट्रेंथ वाले क्रियाएं होंगी, स्प्रिंट दौड़ हो गई, इसमें लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है। जब जो एंडोरेंस वाले होते हैं, उन क्रियाओं में लैक्टिक एसिड नहीं बनता, क्योंकि अनएरोबिक मेटाबॉलिज्म जो हमारे पेशियों में एटीपी होता है उसी से ऊर्जा एटीपी जो है ATP plus PI plus PC यानी फास्फोक्रिएटिन के रूप में तोड़कर ऊर्जा बन देता है। जबकि जो आपका एंडोरेंस वाली क्रियाएं होती हैं उसमें जो है आपका जो ग्लाइकोजन होता है एंड जो आपके अंदर फैट जमा होता है, ट्राइग्लिसराइड होता है, वो सभी बर्न होकर के ऊर्जा हमें देते हैं। तो जो दोस्तों ऊर्जा छोड़ने की प्रक्रिया का उप उत्पाद लैक्टिक एसिड है। लैक्टिक एसिड का इकट्ठा होना थकान का कारण नहीं है, किंतु यह हाइड्रोजन आयन यानी कि H प्लस है जो कि लैक्टिक एसिड के कारण इकट्ठा होकर थकान पैदा कर देता है। हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ जाने से रक्त अम्लीय हो जाता है, जिसके फलस्वरूप एंजाइम काम करना बंद कर देते हैं। एंजाइम के ठीक से काम न करने के कारण थकान पैदा होता है। क्वेश्चन नंबर टू है, अभिकथन से रिलेटेड है। अभिकथन ए है कि मांसपेशी शक्ति मांसपेशी की संकुचन की गति का मापन है। सही बात है, आप कितना कंट्रैक्ट कर लेते हैं, कितनी देर तक आपका मांसपेशी जो है फ्लेक्शन एक्सटेंशन करती है, उससे आपके मांसपेशी स्ट्रेंथ का पता चलता है। तर्क आर है कि मांसपेशी में तंतु प्रकार के अनुपात में मांसपेशी शक्ति का निर्धारण होता है। तो बात सही है, पेशी में जो मांसपेशी तंतु red muscle fibre white muscle fibre होता है उसके आधार पर शक्ति का निर्धारण होता है, जैसा कि आप जानते हैं। तो यहाँ भी ए और आर दोनों सही है आप, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट होगा, ए और आर दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि मांसपेशीय व्यायाम हेतु ऊर्जा के निम्न स्रोतों को उनकी उपलब्धता के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो दोस्तों अभी आ गया क्वेश्चन कि सबसे पहले अनएरोबिक मेटाबॉलिज्म होगा, यानी कि जो हमारी जो पेशियों में इकट्ठा है आपका एटीपी ऊर्जा के रूप में इंस्टेंट एनर्जी जो है, सबसे पहले बॉडी जो हम कोई हम वर्कआउट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो पहले जो एटीपी है मांसपेशियों में उसको यूज करता है। सबसे पहले आपका एटीपी यूज करेगा, उसके बाद एटीपी जो है पीसी या एडीपी या पीआई में होकर के तोड़ करके ऊर्जा देगा, तो फास्फोक्रिएटिन यानी पीसी, उसके बाद फॉस्फोक्रिएटिन यूज करेगा। उसके बाद जब एटीपी खत्म हो गई तो जो ग्लाइकोजन होता है उसको फिर से जो है एरोबिक मेटाबॉलिज्म के फलस्वरूप वो क्या करेगा, ऊर्जा बनाएगा, एटीपी बनाएगा, तो फिर आपका ग्लाइकोजन का उपयोग होगा यानी टू।
उसके बाद ग्लाइकोजन भी यूज कर लिया तो आपकी बॉडी में जो फैट है ट्राइग्लिसराइड के रूप में उसको यूज करेगा बॉडी। तो थ्री फोर टू वन इस सीक्वेंस में बॉडी जो है व्यायाम या किसी एक्टिविटी के समय ऊर्जा को क्रमवार यूज करता है। तो three four two one, three four two one, option number D यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, सही मिलान करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं वास्टस इंटरनस यानी कि जो आपका जांघ के सामने की मसल्स होती है क्वाड्रिसेप्स, जो चार पेशियों से मिलकर बनी होती है, rectus femoris, vastus medialis, vastus intermedialis, vastus lateralis. तो जो वास्टस इंटरनस है ये जो है क्वाड्रिसेप्स का भाग है। तो क्वाड्रिसेप्स क्या करता है, घुटने को विस्तार यानी फैलाने का काम करता है और हिप को मोड़ने का काम करता है। तो यहाँ पे हम थोड़ा ऐसे आपको देख दिखा देते हैं ए बी सी डी। तो ए का आपका हो जाएगा घुटना विस्तारण, ठीक है, यानी कि ए का थ्री हो जाएगा। फिर आपका हो जाएगा बाइसेप्स फेमोरिस। बाइसेप्स फेमोरिस जो है जांघ के पीछे जो हेमेस्ट्रिंग मसल्स होती है उस ग्रुप का भाग है। हेमेस्ट्रिंग मसल्स तीन पेशियों से मिलकर बनी होती है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस। तो ये घुटने को मोड़ने और हिप का विस्तार करने का काम करती है। तो घुटने का आकुंचन बी का वन हो जाएगा। मिडल डेल्टॉइड, डेल्टॉइड मसल्स क्या करेगी, एबडक्शन एडक्शन, हाथ को बगल में उठाना, ये कंधे का अपगमन यानी कि शोल्डर एबडक्शन का काम करेगी, तो सी का फोर हो जाएगा। ग्लूटस मैक्सिमस हमारे जा हिप यानी कि कुल्हे की सबसे बड़ी मसल्स होती है या शरीर की सबसे बड़ी मसल्स होती है, तो यह नितंब यानी कि हिप को विस्तार करने का काम करेगी, तो ग्लूटस मैक्सिमस आपका डी का टू हो जाएगा। इस प्रकार क्या बना, three one four two, three one four two, option number A आपका राइट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अभिकथन ए है कि चर्बीहीन शारीरिक गठन का अर्थ है बिना शारीरिक वसा के शरीर की मात्रा, भार की मात्रा। Lean body structure means the amount of body weight without body fat. तो दोस्तों चर्बीहीन का मतलब है कि जो बॉडी वेट है वो विदाउट फैट की है, ठीक है, ये बात सही है। और तर्क आर है कि शारीरिक बनावट में वे सभी घटक सम्मिलित होते हैं जिनमें मानव शरीर की रचना होती है। तो दोस्तों शारीरिक बनावट जो बॉडी कंपोजिशन होता है, body structure include all the components that make of the human body, ये बात सही है। तो दोनों चीज़ें आपका राइट आंसर राइट है, लेकिन जो है जो आर है एक ही सही व्याख्या नहीं कर रहा है, उसको आर को बताना चाहिए कि चर्बीहीन शारीरिक गठन का अर्थ बिना शारीरिक वसा के शरीर के भार की मात्रा होता है, कैसे होता है इसके बारे में उसको व्याख्या करना चाहिए। और ए और आर दोनों सही है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ भी स्टेटमेंट्स बेस पे है। अभिकथन ए है कि कंकाली मांसपेशियों को ऐच्छिक मांसपेशियां कहा जाता है। Skeletal muscles are called voluntary muscles. आपको पता है कि जो कंकाली मांसपेशी होती है उसको voluntary muscles and skeletal muscles, ऐच्छिक पेशियां आदि नामों से जाना जाता है। एंड दूसरा है तर्क आर इसके में कि मांसपेशियां मशीनें हैं, बात सही है, एक प्रकार का मशीन है जो रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक कार्य में परिवर्तित करता है। तो यहाँ पे भी दोस्तों जो ए और आर दोनों सही है, लेकिन कंकाली मांसपेशियां कैसे ऐच्छिक पेशियां हैं इसके बारे में तर्क देना चाहिए आर को, वो नहीं दिया है, लेकिन ए और आर दोनों सही हैं। तो यहाँ पे भी ऑप्शन नंबर ए ही राइट हो जाएगा कि ए और आर दोनों सही हैं और ए की सही व्याख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर सात है, यहाँ पे आपको सही मिलान करना है कि आपका सोलियस मसल्स जो है कहाँ पे है। तो यहाँ पे आप देख लेते हैं ए बी सी डी। तो दोस्तों सोलियस मसल्स जो है वो निचले पैर में होती है। सोलियस मसल्स कहाँ होती है? निचले पैर में। ए का थ्री हो जाएगा। एंड सार्टोरियस कहाँ पे होती है? आप सबको पता है शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी जांघ के पास होती है, ठीक है, सार्टोरियस जांघ के पास होती है, तो बी का फोर हो जाएगा। ट्रेपेजियस जो होती है ऊपरी पीठ में होती है दोस्तों, तो सी का टू हो जाएगा। एंड पेक्टोरलिस मेजर आपको पता है कि थ्रोइंग मसल्स कहलाती है, ये हमारे वक्ष पर यानी छाती पर होती है, चेस्ट पे, तो डी का वन हो जाएगा। इस प्रकार three four two one, three four two one किसमें दिख रहा है? Three four two one, option number B यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, ग्लाइकोजन के रूप में ग्लूकोज शरीर में किन स्थानों में संचित होता है? Glucose is stored in the form of glycogen in which place in the body. दोस्तों आपको पता है कि जो ग्लाइकोजन होता है हमारे मांसपेशी और यकृत यानी कि मसल्स एंड लीवर दोनों में आपका एकत्रित रहता है, तो वन और थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. Question number nine है, सही मिलान करें इसको भी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो ए बी सी डी। तो दोस्तों यहाँ पे देखते हैं डेल्टाइड मसल्स जो होती है वो कहाँ पे होती है? हमारे कंधे में होती है। डेल्टाइड मसल्स कहाँ पे होती है?
कंधे में। तो ए का जो है आपका हो जाएगा वन, ए का वन। एंड गैस्ट्रोनीमियस का है आप सबको पता है, जांघ का पिछला भाग, पिंडली जो मसल्स होती है पिंडली की, उसे हम गैस्ट्रोनीमियस कहते हैं। तो बी का टू हो जाएगा। गैस्ट्रोनीमियस को हम कॉफ मसल्स भी कहते हैं। हैमस्ट्रिंग मसल्स जो है आपको पता है कि जांघ का पिछला भाग होता है, तो तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमीटेंडिनियस, जो घुटने को मोड़ने और हिप का विस्तार करने का काम आता है। तो सी का हो जाएगा आपका थ्री। अंशपेशी जिसे हम पैक्टोरलिस मेजर कहते हैं, ठीक है, जिसे हम पैक्टोरलिस मेजर कहते हैं, ये आपका कहाँ पे होता है? वक्ष में होता है। कहाँ पे? वक्ष यानी कि चेस्ट में होता है। तो आपका डी का हो जाएगा फोर। तो one two three four, one two three four, यहाँ पे कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर, यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो जाएगा? C, option number C one two three four आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है कि निम्न मसल्स को उनकी स्थिति के अनुसार नीचे दिए गए कोड के प्रयोग से आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। Arrange the following muscles ascending order according to their position using the code. दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, posterior deltoid, rectus abdominis, soleus, rectus femoris दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो आरोही क्रम यानी कि बढ़ते क्रम में देखना है, तो सबसे पहले आपका हो जाएगा सोलियस मसल्स, ठीक है, बढ़ते क्रम में सोलियस muscle थ्री। फिर उससे बड़ा कौन है? उससे बड़ा है आपका rectus abdominis, rectus femoris, sorry rectus femoris three का फोर। फिर रेक्टस फेमोरिस से बड़ा कौन है? रेक्टस एब्डोमिनस यानी कि पेट की सीधी पेशी। फिर उससे बड़ा कौन है? Posterior deltoid four, posterior deltoid one. तो three four two one, three four two one, option number A यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि धीरे धीरे संकुचित मांसपेशी तंतु चरितार्थ होता है। Slow slowly contracting muscles fibres exhibit. तो धीरे धीरे संकुचित मांसपेशी यानी कि मांसपेशी तंतु दो प्रकार का होता है, रेड muscle फाइबर और white muscle fibre. Red muscle fibre जो होता है धीरे धीरे संकुचित होता है और इसमें जो है एरोबिक क्रियाएं ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा ग्रहण करने की क्षमता होती है। एंडोरेंस वाले क्रियाएं में ज़्यादा एक्टिव होता है एंड जो फास्ट ट्विच फाइबर होता है, वाइट muscle फाइबर, वो अनएरोबिक क्रियाओं में ज़्यादा एक्टिव रहता है। तो जो रेड muscle फाइबर होता है धीरे धीरे संकुचित, इसमें अधिकतम अनुप्रस्थ क्षेत्र होता है, यानी कि मैक्सिमम क्रॉस एक्सेक्शनल एरिया होता है एंड अधिकतम क्रेब्स साइकिल एंजाइमेटिक क्षमता होती है, क्योंकि ये अधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता और अधिक देर तक काम करने की क्षमता होती है, इसमें सहन क्षमता होती है। तो क्रेब्स साइकिल यानी कि जो एरोबिक मेटाबॉलिज्म होती है वो कहाँ पे होती है, क्रेब्स चक्र में ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया होती हैं और इसमें अधिक ग्लाइकोलिटिक क्षमता होती है। क्या होती है? अधिक ग्लाइकोलिटिक क्षमता, यानी ग्लाइकोजन को एब्जॉर्ब करने की, अपने धारण करने की क्षमता ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one two four, one two four आपका ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, उत्तेजित होने पर 110 माइक्रो सेकेंड में चरम तनाव पर पहुंचने वाली मांसपेशी तंतु है। दोस्तों आप समझ सकते हैं ये फास्ट ट्विस्ट फाइबर ही होगा, वाइट muscle फाइबर, तो फास्ट ट्विस्ट फाइबर प्रकार बी होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा, F T B. Question number तेरह है, सार्टोरियस का अर्थ है, कार्य है। सार्टोरियस मसल्स जो है जांघ में पाई जाती हैं और जो शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी होती है, जो पट्टे के समान होती है, समानांतर होती है, जो मसल्स फाइबर होते हैं इसमें, और ये घुटने का विस्तार और घुटने को मोड़ने का, संकुचन करने का महत्वपूर्ण कार्य करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हिप विस्तार और घुटने का संकुचन, ये जांघ के ऊपरी भाग में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि शारीरिक थकावट के लक्षण नीचे दिए गए हैं, उनको नीचे दिए गए कोड के आधार पर क्रमण कीजिए। सबसे पहले शारीरिक थकावट होता है तो क्या होता है? सबसे पहले शरीर में पसीना आता है, हाथ पैर में क्या होता है, पसीना होता है, तो थ्री हो जाएगा। हाथ पैर में पसीना होने के बाद मांसपेशी में जो है दर्द होता है, थ्री के बाद टू हो जाएगा। फिर मांसपेशी में दर्द होने के बाद क्रियाशील मांसपेशी का स्थानीय थकावट होता है, जिस कार्य की जिस अंग से हम कार्य कर रहे हैं वो अब कार्य करना उसमें लगता है कि अब हम नहीं कर पाएंगे, तो वन होगा। फिर संधि में जहाँ संधि जैसे जोड़ों पर जकड़न पैदा हो जाएगा, फिर फोर होगा। Three two one four, three two one four, option number B आपका राइट आंसर हो जाएगा।
एंड नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मांसपेशी संकुचन प्रक्रिया को क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो मांसल जो है कॉन्ट्रैक्ट कैसे होता है? तो आपको पता है कि जो मांसपेशी का सरकवा सूत्र सिद्धांत यानी कि कॉन्ट्रैक्टिंग प्रोसेस जो है, स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी जो है, एच जी हैक्सले ने उन्नीस सौ चौवन में दिया था, जो अमेरिका के थे, उन्होंने तैयार किया, जिसमें शोध करने के पश्चात स्वीकार किया गया कि मांसपेशी संकुचन स्लाइडिंग फिलामेंट पर आधारित है, यानी एक्टिन फिलामेंट मायोसिन फिलामेंट पर स्लाइडिंग करती है, फिसलती है, तब जो है मांसपेशी कंट्रैक्ट होती है। इसकी तीन अवस्थाएं होती हैं। तो आपको पता है कि जो प्रथम अवस्था होती है उसमें कोई तंत्रिका संवेग नहीं होता, मायोसिन अनचार्ज एटीपी क्रॉस ब्रिज दूर दूर होते हैं। मायोसिन में एटीपी क्रॉस ब्रिज किसमें होते हैं? मायोसिन में होते हैं। फिर कैल्शियम आयंस जो होते हैं सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में एकत्रित रहते हैं। एक्टिन के जो दो प्रोटीन होते हैं ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन, एक सा एक श्वास संरचना के कारण एक्टिन और मायोसिन से मिल नहीं पाते, क्योंकि ट्रोपोनिन दो ने, नेगेटिव चार्ज के साथ रहता है। एटीपी भी मायोसिन क्रॉस ब्रिज के एक सिरे पर दो नेगेटिव चार्ज के साथ रहता है। वहाँ पे एच जोन दिखाई देता है, जेड लाइन दूर दूर होती है, एक्टिन और मायोसिन अनक्यूपल पोजीशन में रहते हैं। वहीं पे जब मांसपेशी कंट्रैक्ट होती है तब क्या होता है, मांसपेशी की तरफ जो तंत्रिका आवेग होती है वो सबसे पहले आती है। <clears throat> तो यहाँ पे जो कंट्रैक्शन प्रक्रिया है उसके बारे में पूछा है। सबसे पहले क्या होगा, तंत्रिका आवेग उत्पन्न होगा। क्या होगा, तंत्रिका आवेग उत्पन्न होगा, तो फाइव आपका हो जाएगा। तंत्रिका आवेग उत्पन्न होने के बाद वो आवेग जाएगा कहाँ, मसल्स की ओर, तो फिर होगा आपका डीपोलराइजेशन। क्या होगा, डीपोलराइजेशन। फिर थ्री हो जाएगा, फाइव के बाद थ्री। उसके बाद जो एक्शन पोटेंशियल है, तंत्रिका आवेग है, कहाँ पे जाएगा, मसल्स में जाएगा। ठीक है, तो फिर आपका एक्शन पोटेंशियल टू हो गया। तो एक्शन पोटेंशियल जैसे ही तंत्रिका मसल्स में जाएगा तो एक्शन पोटेंशियल के कारण जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कैल्शियम आयंस है वो बाहर निकलने लगता है। कैल्शियम आयंस को एक्टिन तथा ट्रोपोनिन अपने दो नेगेटिव चार्ज के कारण अपनी ओर खींच लेता है और मायोसिन एटीपी क्रॉस बीच चार्ज हो जाता है। एक्टिन और मायोसिन एक दूसरे की तरफ आकर्षित होने लगते हैं और होकर खींचने लगते हैं। एक्टिन में हेड होता है जो मायोसिन में हैंड होता है जो मायोसिन मायोसिन में हैंड होता है जो एक्टिन के गैप को अपनी तरफ फंसा करके खींचने लगता है और एक्टिन मायोसिन का रूप ले लेते हैं जो एक्टोमायोसिन कहलाते हैं। और एटीपी जो है टूट कर एडीपी प्लस पीआई द्वारा ऊर्जा प्रदान करते हैं, जिसे हम मायोसिन एडीपीएच कहते हैं। मांसपेशी कंट्रैक्ट हो जाती है और एटीपी जो है एडीपी प्लस पीआई में टूट कर ऊर्जा देने लगती है, जिसे मायोसिन एडीपीएच कहते हैं। इसमें एच जोन गायब हो जाता है, एक्टिन जो है मायोसिन पर स्लाइड यानी फिसलती है, जिसके कारण मांसपेशी कंट्रैक्ट हो जाती है।
तो आपका क्या हुआ, सबसे पहले तंत्रिका आवेग उत्पन्न हुआ, उसके बाद डिपोलराइजेशन हुआ, फिर आपका एक्शन पोटेंशियल मसल्स में आता है न्यूरॉन से होकर के नर्व टिश्यू के माध्यम से। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आपका एसिटिलकोलाइन का उद्घाटन होगा, क्योंकि एसिटिलकोलाइन ही जो सोर्स होता है जो उसको मसल्स में लाने का कार्य करता है। तो एसिटिलकोलाइन का उद्घाटन होगा, यानी कि वन हो जाएगा। उसके बाद जो है एक्टिन और मायोसिन जो है क्या करेंगे, आपस में चार्ज होकर के मायोसिन जो है एक्टिन को अपनी तरफ खींचने लगता है, एक्टिन जो है मायोसिन पर फिसलने लगता है, जिसके कारण मांसपेशी जो है वो कंट्रैक्ट हो जाती है। तो इसके बाद वन के बाद फोर हो जाएगा। इस प्रकार five three two one four, five three two one four, option number A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, आपको सुमेलित करना है। तो सिनेप्टिक क्लेफ्ट यहाँ पे भी हम देख लेते हैं कि A B C D E. तो क्वेश्चन नंबर सोलह में भी आपको ध्यान से देखना है। सार्कोलेमा, सबसे पहले जो आपको आ रहा है उसको फटाफट मिलाइए। सार्कोलेमा कहाँ पे पाया जाता है? जो मांसपेशी के तंतु के ऊपर झिल्ली होती है, यानी एंडोमाइसियम के बाद एक मांसपेशी तंतु को, जैसे कि मांसपेशी, संपूर्ण मांसपेशी को एपीमाइसियम घिरी रहती है और मांसपेशी तंतु के जो समूह बंडल होते हैं उस फासिकुलस जिसे कहते हैं वो पेरीमाइसियम घिरे रहता है, और जो प्रत्येक मांसपेशी तंतु को एंडोमाइसियम घिरा रहता है। और मांसपेशी तंतु के ऊपर जो झिल्ली होती है, जिस झिल्ली से ढका होता है, उसे हम सार्कोलेमा कहते हैं। तो सार्कोलेमा किस में हो जाएगा आपका? एंडोमाइसियम, सी का वन हो जाएगा, ठीक है, एंडोमाइसियम। यहाँ पे देख सकते हैं एक्टिन के दो प्रोटीन होते हैं, एक्टिन के दो प्रोटीन होते हैं, डी ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन। तो एक्टिन का क्या हो जाएगा? ट्रोपोनिन, डी का टू हो जाएगा। फिर आपका मायोसिन में जो है एटीपी के क्रॉस ब्रिज होते हैं, जो क्रॉस ब्रिज जो होते हैं वो एक्टिन को अपनी तरफ खींचते हैं, तो बी का क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा। उसके बाद जो है सार्कोप्लाज्म, सार्कोप्लाज्म कहाँ होते हैं? सार्कोप्लाज्म एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, जो को मांसपेशी तंतु के अंदर जो द्रव भरा रहता है उसे सार्कोप्लाज्म कहते हैं। जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो सार्कोप्लाज्म मांसपेशी तंतु के अंदर जो द्रव होता है उसके अंदर होता है। तो ई का आपका हो जाएगा थ्री। और सिनेप्टिक क्लेफ्ट, जब मांसपेशी जो है कंट्रैक्ट होती है तो सिनेप्टिक क्लेफ्ट जो है वो कोलिन एस्टरेज, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए का फाइव। इस प्रकार five four one two three, five four one two three, option number A यहाँ पे राइट आंसर हो जा हो रहा है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि रक्त में कमजोर अम्ल लवण जो एक समान हाइड्रोजन की मात्रा बनाए रखते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कार्य तीव्रता कहते हैं, वर्क इंटेंसिटी। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मांसपेशी में तापमान बढ़ने का मुख्य कारण क्या है? The main reason of increase in temperature in muscles. तो दोस्तों मांसपेशी में तापमान बढ़ने का मुख्य कारण क्या है? तो रासायनिक प्रतिरोधक है। क्या है? रासायनिक प्रतिरोधक है, केमिकल रेसिस्टेंस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मांसपेशी की अवस्था जो उसे स्थिर बनाती है वह है the condition of muscles which makes the stable. तो ये है आपका प्रतिक्रिया अवधि, रिएक्शन ड्यूरेशन। क्वेश्चन नंबर बीस है, प्रतिक्रिया क्षण के बीच समय गुजर जाना क्या कहलाता है? प्रतिक्रिया क्षण के बीच समय गुजर जाना मांसपेशी तनाव यानी कि muscle टेंशन कहलाता है। तो दोस्तों ये था muscle से रिलेटेड क्वेश्चंस। आज के सेशन में बीस MCQ क्वेश्चन थे और ये रहा आपका कोशिका और muscle से रिलेटेड क्वेश्चन समाप्त हुए। नेक्स्ट वीडियो आपका स्केलेटल सिस्टम यानी अस्थि तंत्र से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।